जहिन दोस्तों, Defense Officers Academy के YouTube चैनल में आपका स्वागत है एक्जाम आने वाला है, सर हम तयारी किस तरीके से करें? ये एक सवाल है, जो हर एक बच्चा या पेरेंट्स आजकल सोच रहे हैं कि हमें अपने बच्चों की तयारी किस तरीके से करानी चाहिए या वो स्टूडेंट्स जो किसी एक्जाम की तयारी कर रहे हैं, उनको अपने जो आने वाला एक्जाम है, उसकी तयारी किस तरीके से करें? तो आज मैं आप लोगों को ऐसे पांच पॉइंट्स बताऊंगा, अगर आप उन पांच पॉइंट्स को फालो करते हैं, तो आपको उस एक्जाम को क्लियर करने में बड़ी असानी होगी, वो पांच स्टेप हैं, सबसे पहला जो इसमें सवाल आता है, वो ये आता है कि बेस्ट टाइम जो है, वो पढ़ाई का कौन सा है, इस सवाल से भी बच्चे जूशते रहते हैं, सोचते रहते हैं कि हमें सुबह पढ़ना चाहिए, दिन में पढ़ना चाहिए, रात को पढ़ना चाहिए, तो according to me, मे सुबह आठ बजे का टाइम है, इसको ब्रह्म मूरत कहते हैं, इस टाइम पे अगर आप पढ़ाई करते हो, तो जो आपका कॉंसेंट्रेशन लेवल होता है, वो बहुत हाई होता है, पात से आठ, तीन घंटे एक तरफ और पूरे दिन की पढ़ाई एक तरफ, मैं ये नहीं कहरा कि आपको दिन में नहीं पढ़ना चाहिए, रात को नहीं पढ़ना चाहिए, अगर आपको कुछ चीजों को अपने दिमाग में रखना है, तो जो बेस्ट टाइम है, वो सुबह पांच से आठ का ही होता है, अब कुछ सवाल इसमें आएंगे, कि सर लेकिन हमें तो रात बजे उठके पढ़ने की आदत बनाएंगे, तो आपको जो भी आप पढ़ेंगे, उसकी जो समझ होगी, वो आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आहेगा, दुसरी जो चीज है, जो आपको करनी है, वो है, stay fit, stay healthy, देखिए, exam आने वाला है, अगर मैं REMC के exam की बात करता तो चार महीने आपके पास है, मैं आपसे कहूंगा, इस चार महीने के दौरान में आपको fit रहना है, आपको healthy रहना है, अब fit और healthy रहने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले तो आने वाले चार महीनों के लिए आप junk food खाना छोड़ दीगे, चाउमिन, मोमो, pizza, burger, इस सारी चीज़ें आप खाना छोड़ दीगे, अब बहुत सारा पानी पीजिए और minimum 20 minutes आप exercise करेंगे, जब आप exercise करते हैं तो आपकी जो body है, वो और ज्यादा active हो जाती है, और जब आपकी body में activeness रहती है, तो पड़ाई करने में और भी मज़ा आता है, तीसरा जो point है, वो है take breaks, कभी भी आप ये मा सोचिए कि मैं 4 घंटे लगातार पड़ूंगा, आपको 45 to 1 hour, 45 to 60 minutes से आपको पड़ाई करनी है, उसके बाद आपको 15-20 minutes का break लेना है, जो concentration first 45 minutes में होता है, वो last 3 hours की पड़ाई में नहीं होता है, तो कभी भी अगर आपको पड़ाई करनी ह तो आप अपनी पड़ाई के, जैसे आपने सोचा है कि आपको आप 4 घंटे पड़ना है, तो 45 to 60 minutes के बाद आप 20 minutes का break ले, उस break में आप खेल सकते हैं, उस break में आप कोई भी अपना hobby की चीज़ कर सकते हैं, आप singing कर सकते हैं, आप dance कर सकते हैं, आप छोटा सा कोई game खेल सकत हैं, तो छोटे-छोटे breaks लेना बहुत जरूरी है, जिससे कि आपका जो concentration है, वो बना रहेगा, जो पाँचवा point है, वो है, take it easy, देखिए, life जो है, वो बहुत बड़ी है, और जो भी ये exams हैं, ये हमारी life का एक हिस्सा है, ठीक है, तो कभी भी आप exam में जब जाएं, अगर ताकि तयारी अच्छी है, आप exam देने के लिए जाएंगे, और अगर उस exams में जो भी result आता है, तो इसका मतलब ये नहीं है, कि आपको journey है, वो खतम हो गई, ठीक है, बड़े cool mind के साथ आपको exam देने जाना है, बड़े मज़े के साथ आपको exam जाना है, और जब आप cool mind होके मज़े से exam देने जाएंगे, तो सफलता आपको मिलेगी, तो ये 5 points थे जो मैंने आज आप लोगों को बताए, अगर आप इसको follow करते हैं अभी से, क्योंकि अभी exam में 4 महिने का time है, अगर आप इन 5 points को follow करते हैं, तो definitely आपको अपने exam में सफलता मिलेगी, धन्यवाद दोस अगर राश पन्यवी अगरो, तो बताए करते हैं, अभी कोछा हैं है करते हैं, जर आपको मिलेगी, तो सबनर्क